Good morning BEd class BA BEd class और BSc BEd class first year आप पढ़ रहे हैं MAHARISHI DADHICHI MAHILA MAHAVIDYALAYA की ऑनलाइन क्लास। इसमें आप पहली यूनिट पढ़ रहे हैं सेकंड पेपर की। हम सेकंड पेपर में शिक्षा का अर्थ और शिक्षा की परिभाषाएँ पढ़ चुके थे। शिक्षा शब्द का अर्थ समझ समझ लिया था हमने, एजुकेशन शब्द कैसे बना है और एजुकेशन की डेफिनेशन पढ़ ली थी। आज हम पढ़ेंगे एजुकेशन का नैरो मीनिंग, संकुचित अर्थ में शिक्षा क्या है। आप सेकंड पेपर पढ़ रहे हैं, basic in education and communication, ये आपका दूसरा पेपर है। उसी की पहली यूनिट का पहला पॉइंट हम पढ़ रहे हैं, शिक्षा का अर्थ और उसका संकुचित अर्थ पढ़ रहे हैं आज। संकुचित अर्थ में शिक्षा क्या है? अगर हम देखें कि नैरो जो मीनिंग है, एकदम संकुचित अर्थ है, उस आधार पर हम देखें तो विद्यालय की जो शिक्षा है, स्कूल एजुकेशन है, उससे संकुचित अर्थ का तात्पर्य लगाया जाता है। साधारण सी बात कहें कि जो विद्यार्थी है वो स्कूल जाता है, एक सिलेबस पढ़ता है, एक समय निश्चित होता है कि आपको 10 से लेकर के 5 बजे तक विद्यालय में जाना है। आप पहली कक्षा का सिलेबस पढ़ेंगे, आप 3 बार एग्ज़ाम देंगे। तो ये निश्चित अवधि में, निश्चित समय में जो एक निश्चित शिक्षक के द्वारा जो बालक शिक्षा या ज्ञान अर्जन करता है, लेकिन वो विषय सीमित होता है और उसको एक डिग्री प्राप्त होती है, तो वो जो शिक्षा है वो कहलाती है संकुचित शिक्षा। जब बालक कोई निश्चित योजना के अनुसार शिक्षा प्राप्त करता है, निश्चित विषय होता है। इसका उदाहरण हम और भी ले सकते हैं, जैसे आप अभी कॉलेज में पढ़ रहे हो तो आपकी जो डिग्री है, आप जब दो चार साल की डिग्री पास कर लेंगे तो आपको एक डिग्री मिलेगी इंटीग्रेटेड की। तो उसी तरह से ये शिक्षा जो आप प्राप्त कर रहे हैं वो है एजुकेशन की नैरो मीनिंग वाली शिक्षा, यानी कि संकुचित अर्थ वाली शिक्षा। अगर हम इंग्लिश में बात करें तो narrow meaning of education, process of acquiring some knowledge and some skill from some books under the instructions of teacher in some formal institution. यानी कि कोई फॉर्मल इंस्टीट्यूशन होगा, कोई औपचारिक शिक्षण केंद्र होगा, वहाँ पर एक शिक्षक किसी किताब से या किसी जो सिलेबस है, किसी एक विधि से कोई ज्ञान ग्रहण करवाएगा, तब वह जो शिक्षा कहलाएगी वह कहलाएगी संकुचित अर्थ की शिक्षा। और वास्तव में विद्यालय शिक्षा, महाविद्यालय की शिक्षा, ये संकुचित शिक्षा है। और शिक्षा का जो हम अर्थ लगाते हैं संकुचित अर्थ में, केवल एक डिग्री प्राप्त करना, वो हमारी किस अर्थ में कहलाती है? संकुचित शिक्षा में कहलाती है। इसको हम विद्वानों की परिभाषाओं से भी समझ सकते हैं कि विद्वानों ने अलग-अलग परिभाषाएं दी है, उनके आधार पर भी इसको जान सकते हैं।
जे एस मैकेंजी ने एक परिभाषा दी है। संकुचित अर्थ में शिक्षा का अभिप्राय हमारी शक्तियों के विकास और उन्नति के लिए चेतना पूर्वक किए गए किसी भी प्रयास से हो सकता है। कि संकुचित शिक्षा क्या है? हमारी जितनी भी शक्तियाँ हैं, हमारे अंदर का जो पावर है, उसका विकास करना और उन्नति के लिए चेतना पूर्वक किए गए किसी भी प्रयास से हो सकता है। यानी कि अगर हम कॉन्शियस होकर के कोई प्रयास करते हैं, एफर्ट्स डालते हैं, कोई कार्य करते हैं, तो वो सब क्या कहलाता है? शिक्षा कहलाता है। संकुचित शिक्षा यानी कि हम किसी एक सब्जेक्ट को पढ़ें या एक सिलेबस को पढ़ें। In the narrow sense education may be taken to mean any consciously direct effort to develop and cultivate our power. तो ये मैकेंजी ने जो परिभाषा दी है वो बिल्कुल सही परिभाषा दी है, क्योंकि जो हमारी वास्तविक शक्तियाँ हैं उनको हम किसी प्रयास के लिए लगाते हैं और कोई ज्ञान, सामान्य जो ज्ञान है वो प्राप्त करते हैं। ऐसी ही एक दूसरी परिभाषा दी है जी एस थॉम्सन ने। इन्होंने भी परिभाषा संकुचित अर्थ में इस प्रकार बताई है कि शिक्षा एक विशेष प्रकार का वातावरण है जिसका प्रभाव बालक के चिंतन, दृष्टिकोण, व्यवहार करने की आदतों पर स्थायी रूप परिवर्तन करने के लिए डाला जाता है। कि बालक का जो चिंतन है, विचार है, वो क्या सोचता है, क्या थॉट है उसकी, उसका दृष्टिकोण क्या है, उसका एटीट्यूड क्या है, उसका बिहेवियर क्या है, उसकी हैबिट्स क्या है, उनमें कुछ स्थायी रूप से यानी हम परमानेंट से उसमें कुछ चेंजेस चाहते हैं, कुछ परिवर्तन चाहते हैं, उसके लिए जो भी हम प्रभाव डालते हैं शिक्षा के द्वारा, तो ऐसा एक वातावरण तैयार किया जाता है उसमें, और उस वातावरण से बालक अपने ज्ञान को बढ़ाता है और वो जो वातावरण है वो विद्यालय में उसको शिक्षक के द्वारा दिया जाता है। इसको इंग्लिश में भी सुनेंगे हम। The influence of the environment on the individual with the view with the with a view the producing a permanent change in his habits of behavior to thought and attitude. कि उसके विचारों में, उसकी दृष्टिकोण में और उसके व्यवहार में, उसकी आदतों में किस प्रकार से परिवर्तन किया जाए, एक ऐसा वातावरण बनाया जाता है, एक ऐसा एनवायरनमेंट बनाया जाता है जिससे कि बालक का इन सभी जो चिंतन, दृष्टिकोण, व्यवहार में उसका परिवर्तन हो सके। तो ये थी हमारी संकुचित शिक्षा जो विद्यालय में दी जाती है। बालक के ज्ञान को बढ़ाने के लिए, बालक के चिंतन, दृष्टिकोण, व्यवहार को परिवर्तन करने के लिए एक ऐसा वातावरण तैयार किया जाता है, एक ऐसी निश्चित पाठ्यक्रम, निश्चित विधि के द्वारा, निश्चित योजना के द्वारा उसको पढ़ाने का प्रयास करते हुए उसको ज्ञान दिया जाता है, वो कहलाती है हमारी संकुचित शिक्षा।